लो नमस्कार दोस्तों आप सब कफर से स्वागत है इस यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आज के इस उड़ी में हम बात करने आले सहीद मुश्टा कली 2020 ट्रॉफिक की जो मैच है मनिपूर वर्सेस पंजाब यानि पीम एन वर्सेस पी यान के बीच की मैच के तीन ड्री मिलिय उनकी विनिंग टीम में आपको दिखाने आलो जिससे के आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लिग या स्मॉल लिग ज़रूर जीन सकते हैं जैसे के मैंने मैच को हैलेट करके दिखा दिया उस पर आपको क्लिक कर लेनी है और अगर अपने ृ आपको ऐड़ीट करके दिखाता जाओंगा कि किसी को ले सकते और किसी को नहीं लेना है और और क्ैप्टर और वाःस क्या किसी बना सकते हैं यह सकते बाते में आपको बताूंगा माड टीम पर जाके निकिस्टों फिर से एक बार रिख्वेस्ट करोंगा कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब तो करी लीजिए साथ साथ बेल अकॉन को प्रेस करके औल पर भी क्लिक करना ना भूले साथ शाथ दोस्तों पिछले कुछ वीडियो जाकर देख सकते इनफेक्ट कल का ही वीडियो ले लीजिए ड्रिम टीम के पॉइंट थे साथ सो से थोड़े जादा कुछ पॉइंट थे लेकिन हमारे पॉइंट छे सो छे थे उसमें हमारे आठ प्लियर ग्रैंड टीम में थे दो में अब चलते हैं बिना किशे देर के वीडियो को शुरू करते हैं मार्टिम पर क्लिक करके पाइले टिम को में इडिट करके दिखा देता हूं सबसे पहले आफकोस की बात करें तो यहां पर दो की पर एशाह प्लेंग जिलियों में है प्रभ सिम्रण सिंग एक है दुस्तों और यह सेकंड वाले पेसिग षटबर है वह प्लेंगिलेंग नहीं है तो यहां पर इनका और इनका कोई में लाज्ट मैच में दिलए नहीं है अफकोस परहली टेम थम्लू हो टोटक कोई पूरस करेंगा 96.93पर संट लोगों ने को इसलेग क्या है अफकोस यह कोई द्यक करना पहले टेविंव कोई रिस्क नहीं लूगा इसके बाद बात करें तो संदै को इस टीम में शामिल कर रहा है। अब भी फिलाल मैं जो बेस्ट टीम है वही बनाने आएंगे। के युमान को इस टीम में ले रहा हूँ और सी बिदेश को इस टीम में शामिल करूँगा तो इस तर से बेस्ट चो टीम बनने हो लिए जो लास्ट मैच में ड्रीम टीम रही होगी वही हम बनाएंगे अगर बात करें आलराउंडर की तो अभिशेक शर्मा को हमें लेना होगा और एल मेंटेंड को भी इस टीम में शामिल करूँगा मैं इस तर से दो आलराउंडर लूँगा हाला की यहां पर एक एस करीम ने ज्यादा पॉइंट दे लेकिन मुझे लगता यह बंदा ज्यादा बेटर रहेगा इसलिए इनको मैं इस टीम में लूँगा अगर बढार काफी दबादस परफोर्म से प्रियोजित अच्छा खासा परफोर्म से और बिस इनका भी ठिक टाग परफोर्मंस यहां परकूर। पहले पहले चार में से तीन को तो हम जानते कभी आइपेल के वज़े से कभी मतलब उनका इन में से किसी मतलब मेरे खाल से सिद्धात कौल का और मैंक मारकेंटे का इंडियन टीम के लिए भी सिलेक्शन हो चुका है शायद ब्रार का भी हो चुका है पता नहीं वह प्लेइंग अच्छे खासी हमारी टीम बन चुके और कोई रिस्क नहीं लिए हमने कोई यह नहीं लिए फिर भी अच्छे खासी टीम बन चुके और अब नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते तो अफकोस मैं यहाप पर को लिए इस कहला कोई option भी नहीं है रोस्तों और अगर बात करें तो बैटिंग में मैं यहाँ पर सी बिदेश को ले रहा हूँ के योमान को ले रहा हूँ इस तरह से बात करें तो 강सी। बैक्सक्तहं दो ले रहा हो। जिसमें अभी शेक शर्मा हर टेम में रहें गे और Present को इस टिम में शामिल कर रहे तो कुल मला के ठोड़ा हट के स्वचा है आपर इसलिए दूसरा बात करें तो को कुल नवरा पाचो गेन बाजों ने शुरुवाती मैचों में काफी जबादस परफॉर्मस किया है जिए तो पाचो चु को खोड़ दिया जाये तो पर उनको भी मैं स्टीमे जबादस जामिल करूंगा क्योंकि मुझे लगता है वो भी काफी जबादस प्लियर है अब बात करते हैं दोस्तों दूसरे सर्प्रेज की तो मैं यहाँ पर गेनबाजी में सिद्धात कॉल को कैप्टन बना रहा हूँ तो वही के प्रियोजित सिंग को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ जी आ दोस्तों आप थोड़े चोके जरूर होंगे सिद्धात कॉल को काफी जादा लोगों ने पसंदी दिये कैप्टन और वाइस कैप्टन लेकिन के प्रियोजित सिंग को किसी जादा किसी ने परफोर्मर्ण्स के दमपर नहीं किया एक देख सकते हैं इनको जरूर करूँगा दोस्तों आप देख सकते हैं सिद्धात को सुरक्षित है मतलब काफी लोगों ने किया है तो कोई प्रॉब्लिम ने इनको Captain मनाने में लेकिन दोस्तो कि प्रियोज़ित को ज्यादा लोगों ने नहीं किया है उनको सभी ने इग्नोर कर दिया है लेकिन दोस्तों अगर सोचे हम अगर इनको आप पॉइंट मिल सकते आप इनके वज़े से ग्राइड लिग भी जिद सकते अच्छी खासी अर्णिंग भी कर सकते तो खुल मिला के आपको समझ में आई गया होगा इस ट्रीम को आप ग्राइड लिग के लिए भी यूज कर सकते दोनों लीगों के लिए बेस्ट रहेगी द दुसरी टीम में आपको दिखा देता हूं इससे पहले दोस्तो एक बार मैं और बताना चाहता हूं कही है क्या इस यहाँ डोनों का परफर्फरंस देखा तो वह भी दिखा हो चलिये दोस्तों दूसरी टीम के अगर बात करें तो यहाँ देख सकते के मिनéis की लेने रोग सकता क्योंकि सिर्फ परसेंट परसेंट लोग और दोवल हमनदीप सिंग को लोगा जेई ओर लोगा इन तीनों के बारव बात करेंत तो काफे by रेंगे तेनों का people खराब रहा है अभी तक को दो-दो मैचे से हुए हाला कि इनको जच करना थोड़ा मतलब गलत सावित होगा लेकिन फिर भी इनका परफॉरमस देखते हुए यह काफी रिस्की प्लेयर है लेकिन मैं जरूर इन तीनों को पिक करूंगा उसके बाद के युमान और सी बिडेश्ट यह तो रह नहीं वाल तो कुलमला के अच्छी खासे टीम बनी है थोड़ा रिस्क लेके टीम बनाई है तो पाहिदेमन सावित हो भी सकती है अगर बात करें तो प्रवसिम्रन सिंग को कैप्टन बना रहा हो और वाइस कैप्टन मैंक मारकंडी को बना रहा हो दोनों की दोनों बढ़िया है हाला कि देख सकते हैं मैंक मारकंडी को 0.86% लोगों ने क्याप्टन और 2.66% लोगों ने वाइस कैप्टन बना रहे हैं यह थोड़ा रिस्क है लेकिन हमें यह रिस्क भी लेना होगा दोस्तों फिरसे एक बार टीम प्रिव्यू करते हैं सबसे पहले प्रवसिम्रन सिंग को लेना ज़रूरी है शाह को ले रहा हूं उनके साथ साथ उसके बाद बैटिंग में पाच बल्ले बाद ले रहा हूं एस सिंग एम सिंग स्रीवडेश जे सिंग और के यूवान चपाचों और दो कीपर और इसके साथ साथ अगर हम बैटिंग में अभिशिक शर्मा को भी पकड़ लेंगे तो यहां पर मेरे पास कुल मिला के सभी वह बैट्स बने जो कि अच्छा खासा परफॉमस कर सकते जो कि अच्छे खासी बैटिंग कर सकते यानि बैटिंग के पॉइंट आपको आज फिक्स मिलने आ ले कोई भी बल्ले बाद अच्छी बैटिंग कर ले तो इस फुल मैंने रिस्की बना है लेकिन इसी वज़े से आप ग्राइंड लिग जीट सकते हैं आद्स तो ग्राइंड लिग में आप जितने रिस्क लेंगे उतने चांसेस रहते हैं लेकिन स्माल लिग में वैसा नहीं रहता है दूस्तों इपने साथ तो लेकिन अगर अच्छी टीम पढ़ जाए हमने जो जो प्लीयर के लिए तो हम ग्रैंड लीक जीत सकते अगर नहीं तो अच्छी खासी अर्निंग हमें मिल जाती है अच्छी खासे रांक लेकर हम अच्छे खासे पैसे कमा सकते तो इसलिए इस ट्रिम को ग्राइंड लिए यूज करेंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा स्मॉल लिए बिल्कुल भी यूज नहीं करना अगर बात करें क्याप्टन बनाइं जहां पर छे चक्के और दो चौके लगाया वहीं दूसरी मैच में भी इन्होंने 43 ही गेंद में 57 बनाएं जहां पर इनके बल्ले से छे चौके और योंर 2 ौके निकले देते दोस्तों तो कुलमुला के एक मैच में इनको 114 तर का स्ट्रैक कि क्लमाला के खासाब्य कपना जरूरी है कई ना कई वहीं वासष टाइब फिर से मैंने रिस्की बना छो कि मायंक भारकंडे को बना है दोस्तों एक मैच मे सकति दोनों बार डृब है और सबसे बडिवाथ है दोनों बार इनकी एकोनॉमी काफ़ी जबर्दस्त रहे एक बात उन्होंने छे की एकोनॉमी दी है और एक मैच में छे पॉंट 75 की एकोनॉमी दी तो कुल मिला के इनकी एकोनॉमी काफ़ी जबर्दस्त रहती है दोस्तों और आफकोस इनको जिनकी एकोनॉमी कम रहती दोस्तों उनको बल्लेबा कर लेते तीसरी और आखरे टीम बने आ लिए दोस्तों यहां पर फिर से पी सिंग मतलब प्रप्सिंग को लोगा यहां पर फिर से एक और चेंज मैंने कर लिया आप यहां पर सबसे ज्यादा मैंने और अल्राउंडर स्लेयर है हाला कि पर्फर्मस में ज़्यादा कुछ खास नहीं है अविशेक शर्मा को टफकोस लेना है आर राजकुमार को लूगा उसके अलावा के इस करीम को भी लूगा और पी मान को भी लूगा पर्फर्मस ठीक ताक रहा है बाकी तीन जो अल्राउंडर से उनका लेकिन एक टीम मे हम इनके साथ चाह सकते इन पर भर्षा कर सकते जावल लगा सकते इसके अलावा बॉलिंग की बात करें तो आपकोस सिद्धात कोल रहेंगे इस बार मैंक बार कंडे को ड्रॉप करके हर प्रित ब्रार को इस टीम में रखूंगा और के प्रियोजित सिंग तो हमारे पास रहे इनको क्याप्टन जरूर बना लूँगा फिर से एक बार रिस्क लूँगा कि युवान को वाइस क्याप्टन बना रहा हूं हलाके पर्फॉर्मस इनका भी अच्छा खासा रहा है फिर से बार टीम प्रिव्यू कर लेते सबसे पहले पी सिंग को मैंने लिया है विकेट के प पुल्बिला के काफी अच्छे अच्छे ओल्राउंंडर से हाला कि अभी तक कुछ का पर्फॉर्मस अच्छा नहीं रहा agora के लेकिन ऑल्राउंडर से चारो बी काफ़े बहतरीन है बैटिंग ब्लिंग अच्छी कर सकते और अच्छे खासे पहांच दिला सकते तो इसलिए थ टीम काफी अच्छी है लेकिन फिर से कऊंगा दोस्तों इस टीम को अपखोस आपको सिर्फ ग्राइड के लिए स्मॉल लिक के लिए नहीं ले सकते तो इसलिए यह टीम मैं आपको सिर्फ ग्राइड के लिए सजेस्ट करूंगा स्मॉल लिक के लिए बिलकुल भी सजेस्ट नहीं करूंगा जी आ दोस्तों कुल माक के बात कर लेते क्याप्टन और वाइस काप्टन की तो सबसे पहले तो आप देख सकते अभिशेक शर्मा को मैंने क्याप्टन बना है और इनके पर्फोर्मेंस की भी अगर बात करे तो अभ अभी जबदस पर्फोर्मस घेन बाज़े के बात करें तो यह विकेट लेस रहे दोनों मैच में बैड लग है यह लेकिन दोस्तों पर्फोर्मस देखेंगे तो इन्होंने एक मैच में 4 ओवर में चार पॉइंट पच्छिस की एकोनोमी से मतलब रण दिये हैं और एक मैच म आसपास मेरी खायल से इकोनोमी रही होगी तो कुलमला के काफी जबद्द स्पॉलिंग बैटिंग तो करी रहे साथ गेन बाजी भी हर डोनों मैचस में इनको चार-चार ओवर मिले और इनकी एकोनोमी काफी शानदार रही तो इसलिए इनको क्याप्टन तो बनाना बनता है र लेकिन एक मैच में उन्होंने काफी अच्छी बैटिंग किया और उन्होंने 45 गिंदों में चौसर्ट रण बनाए दोस्तों यहां पर इनका बया एक सब्सक्राइब काफी कम लोग रहेंगे जो इनको क्याप्टन या वाइस कैप्टन बनाएंगे और यह फिर से अगर अच क्याप्टन बाइस कप्टन मैंने से लेक्टे या जिससे आपको काफी फायदा हो सकता आप जित सकते आप जरूर कर सकते तो कुल्बला के यह बी टीम काफी अच्छी बनी इसको भी मैं फिसे कहूंगा सिर्फ ग्राइब करना है स्मॉल लिक के लिए इसे यूज नहीं करना है जिए दोस्तों कुल्बला के स्टीम को भी अभी क्लोज कर लेते सेव कर लेते हैं और आखिर में यह कंगो दोस्तों अगर आपको लगता है इन तीनों टेमों में कुछ चेंजेस करने चाहिए या फिर कैप्टन और वाइस काप्टन सही नहीं तो आप ज़रूर चेंजेस प्रेस करके आल पर भी क्लिक करना ना भूले ताकि ऐसे वीडियो आप तक पोस्टे रहें आप अच्छे से अर्णिंग करते रहें साथ इसाथ टेलिग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में देर रहा हो वहाँ पे जाके उसों जोरू कर लिजे ताकि कुछ भी चेंजेस रहत और गुद्बाइ